Hi friends, welcome to our YouTube channel KNOWLEDGE AREA। आज हम बात करेंगे Indian Polity की Top 500 MCQ Series की सीरीज नंबर 2, जो कि आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, dash is the ex officio chairman of Rajya Sabha. Rajya Sabha की एक्स ऑफिशियो चेयरमैन किसे कहा जाता है? प्रेसिडेंट को, वाइस प्रेसिडेंट को, स्पीकर को या डेप्यूटी स्पीकर को? तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका option number B, vice president को कहा जाता है। वाइस प्रेसिडेंट की कार्यकाल जो होता है वो होता है आपका 5 ईयर। पर इसमें बात किया गया है कि इसके बारे में राज्यसभा, तो राज्यसभा ये डील्स करता है आपका आर्टिकल नंबर 80। राज्यसभा की जो मेंबर की कार्यकाल होता है वो होता है आपका 6 साल। राज्यसभा की कुल मेंबर संख्या होता है 250, जिसमें से 238 इलेक्टेड होते हैं और 12 को नॉमिनेट किया जाता है। किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा। कितने फील्ड के अंदर? 4 फील्ड के अंदर। एक तो होता आपका आर्ट्स, इस एक होता आपका साइंस, एक होता आपका लिटरेचर, एक होता आपका सोशल साइंस। ये 4 फील्ड के अंदर। राज्यसभा को कहा जाता है आपका अपर हाउस, इसके अलावा इसे परमानेंट हाउस भी कहा जाता है, परमानेंट हाउस भी कहा जाता है। स्पीकर ये प्रिजाइड करते हैं आपका लोकसभा को, और लोकसभा की कार्यकाल कितने साल होता है? 5 साल होता है। और लोकसभा को लोअर हाउस भी कहा जाता है और हाउस ऑफ द पीपल भी कहा जाता है। ओके, जब प्रेसिडेंट की सीट वैकेंट होता है तो एक्टिंग करते कौन? प्रेसिडेंट की पद में चले जाते हैं कौन? वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट। और लगभग कितने महीने तक प्रेसिडेंट बन सकते हैं? 6 मंथ तक। Okay, next, which of the following constitution amendment act added fundamental duty to the constitution of India? Bharat संविधान में कौन सी अमेंडमेंट एक्ट के तहत फंडामेंटल ड्यूटी को ऐड किया गया है? Forty first amendment act 1976, forty second amendment act 1976, forty fourth amendment act 1978 या फोर्टी फाइव अमेंडमेंट एक्ट 1980। देखिए, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 के तहत राइट टू प्रॉपर्टी।
राइट टू प्रॉपर्टी जो कि एक फंडामेंटल राइट था उसको डिलीट किया गया। कौन सी? राइट टू प्रॉपर्टी आज एक फंडामेंटल राइट था तो उसको डिलीट किया गया था। कौन सी? फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 में। लेकिन इसमें पूछा गया कि फंडामेंटल ड्यूटी को भारत संविधान में कब ऐड किया गया था, तो इसका आंसर बनेगा आपका option number B, forty second amendment act 1976। Fundamental duty ये आपको पार्ट फोर्थ ए में देखने के लिए मिलेगा, जो कि डील्स करता है आपका आर्टिकल नंबर 51 ए। कौन सी? 51 ए। इसको डेराइव किया गया था कहाँ से, या बोरोड किया गया था आपका यूएसएसआर से। कहाँ से? यूएसएसआर से। देखिए फंडामेंटल ड्यूटी को ऐड करने के लिए कमेटी बैठा गया था, जिस कमेटी का नाम होता है स्वर्ण सिंह कमेटी। अर्थात एक स्वर्ण, स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद ही उसको ऐड किया जाता है। कहाँ? भारत संविधान में। फंडामेंटल ड्यूटी जो ओरिजिनली कितना था, ये 10 था, आज की डेट में कितने? 11 है। तो जो 11 नंबर जो है उसको कब ऐड किया गया था? इसको ऐड किया गया था आपका एट्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002 की तहत। और ये 11 नंबर कौन सा है? ये 11 नंबर है आपका जो free and compulsory education for the year of six to fourteen year child. तो 6 साल से लेकर 14 साल के हर बच्चे को क्या है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दिया जाएगा, उसको ऐड किया गया है आपका फंडामेंटल ड्यूटी में। Okay, next, who gives appointment to the chief justice of high court? Who give appointment to the chief justice of high court? जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं उसको किसके द्वारा अपॉइंटमेंट दिया जाता है? Chief justice of supreme court, prime minister, governor या आपका प्रेसिडेंट। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंटमेंट दिया जाता है। किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा ही अपॉइंटमेंट दिया जाता है। देखिए हाई कोर्ट जो डील्स करता है, ये डील्स करता है आपका आर्टिकल नंबर 214 से लेके 231 के बीच में, और ये पार्ट जो होता है पार्ट 6 में देखने के लिए मिलता है। ओके, टोटल कितने हाई कोर्ट है? टोटल जो है आपका 25 हाई कोर्ट देखने के लिए मिलता है। और आर्टिकल नंबर 214 ये कहता है कि हर राज्य में एक हाई कोर्ट होना चाहिए। क्या है? हाई कोर्ट फॉर स्टेट, यही है।
But seventh constituent amendment act 1956 के तहत ये कहा गया है कि दोनों राज्यों का एक कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है, दोनों हाई कोर्ट का एक कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन नंबर डी, प्रेसिडेंट, जो कि हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस का अपॉइंटमेंट करता है। ओके, तो पहला हाई कोर्ट कौन सा है? Calcutta, then Bombay and Madras. Next, right to constitution constitutional remedies are provided in dash article of Indian constitution. इसमें कहा जा रहा है right to constitutional remedy are provided in dash article of Indian constitution. कौन से आर्टिकल में जो संवैधानिक प्रतिकार अधिकार के बारे में डील्स किया गया है? आर्टिकल 14, आर्टिकल 32 या आर्टिकल 17 या आर्टिकल 14। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आर्टिकल 32 के तहत ये कहा गया कि कौन सी राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी कहा गया या प्रोवाइड किया गया। देखिए, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी के अंदर पाँच प्रकार का रीट इशू होता है। कितने प्रकार का? पाँच प्रकार का। जब फंडामेंटल राइट्स के अंदर कोई लॉ वायोलेट किया जाता है तो उसके अंदर आपको पाँच रीट इशू किया जाता है और इसी पाँच रीट इशू करने के लिए थर्टी टू आर्टिकल ये आपको हेल्पफुल होता है इस सुप्रीम कोर्ट में। और हाई कोर्ट में रिट इशू करने के लिए कौन से आर्टिकल की जरूरत होता है? 226, अर्थात 226 आर्टिकल के तहत आप हाई कोर्ट के अंदर क्या रिट इशू कर सकते हैं। ओके, आर्टिकल 14 क्या कहता है? Right to equality. Then 17 abolish untouchability and forty कहता है आपका organised village panchayat, village panchayat. Okay, यही है। Then ये राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी एक फंडामेंटल राइट है। क्या है आपका? एक फंडामेंटल राइट है। तो फंडामेंटल राइट ओरिजिनल कितने था? सात था। वर्तमान में कितने हैं? छः है। ये डील्स करता है आपका आर्टिकल ट्वेल्व से लेके थर्टी फाइव के बीच में। कौन से पार्ट में देखने के लिए मिलता है? पार्ट थ्री के अंदर देखने के लिए मिलता है। कहाँ से डिराइव किया गया है? डिराइव किया गया आपका यूएसए की बिल्स ऑफ राइट्स से। सात था, अभी छः है, तो कौन सी कि, किसको डिलीट किया गया है आपका? Right to property, right to property जो डील्स करता था आपका आर्टिकल नंबर थर्टी वन। तो right to equality, right to freedom, right against exploitation, then आपका right to freedom of religions, cultural and educational right, then आ गया आपका constitutional remedy. Okay, next.
Who is the head of gram panchayat? Gram panchayat की हेड कौन है? प्रेसिडेंट, चेयरमैन, वार्ड मेंबर या आपका सरपंच? तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या होगा? वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, सरपंच। ग्राम पंचायत की जो हेड होते हैं या जो मुखिया होता है वो कौन है? सरपंच। देखिए सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 के तहत आपको देखने के लिए मिलता है panchayat raj system, Panchayati Raj system. Okay, इसी सिस्टम के अंदर क्या होता है? There are three tier of government, three tier of government. कौन कौन सा है? जिला परिषद, पंचायत समिति एंड ग्राम पंचायत। Zila Parishad they work in district level, panchayat समिति काम करता है आपका ब्लॉक लेवल पे, ग्राम पंचायत काम करता है आपका पंचायत या आप कहेंगे विलेज लेवल। इसको रेकमेंड किया गया था किसके द्वारा? बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा, बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा। कब? 1957। बट इसको पहली बार कहाँ स्टार्ट किया गया था आपका? राजस्थान की कौन सी? नागौर जिले में। ओके, इसके अलावा भी देखेंगे तो आपको देखने के लिए मिलेगा कौन सी? एक अशोक मेहता कमेटी जो कि नाइनटीन नाइनटीन हंड्रेड सेवेंटी सेवन में उसने रिकमेंड किया था, जिसमें टू टायर ऑफ गवर्नमेंट की बात होता है, टू टायर ऑफ गवर्नमेंट की बात होता है। Okay, next, who administer administer the oath of office to the president of India? ठीक है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसका ओथ किसके द्वारा दिया जाता है? Speaker of Lok Sabha, attorney general, chief justice of India या वाइस प्रेसिडेंट। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका option number C, chief justice of India के द्वारा ओथ दिया जाता है किसको? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। जो ओथ होता है ना वो डील्स करता है आपका article number sixty, article number sixty deals करता है ओथ ऑफ प्रेसिडेंट। दूसरी कहानी ये है कि प्रेसिडेंट को कहा जाता है first citizen of India, first citizen of India. इसके अलावा इनको कहा जाता है आपका नॉमिनल एग्जीक्यूटिव, नॉमिनल एग्जीक्यूटिव। जैसे प्राइम मिनिस्टर को कहा जाता है आपका रियल एग्जीक्यूटिव। ओके, इसके अलावा इनको कहा जाता है हेड ऑफ द स्टेट भी, हेड ऑफ द स्टेट भी कहा जाता है।
क्या है? हेड ऑफ द स्टेट भी कहा जाता है। तो ये डील्स का प्रेसिडेंट, एक देश के अंदर एक प्रेसिडेंट होना चाहिए, ये डील्स का था आपका आर्टिकल नंबर 52। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा option number C, chief justice of India. Next, how many language were originally recognized by the constitution as regional language? कितनी लैंग्वेज? 17, 14, 09 या 12। भारत संविधान में कितने लैंग्वेज को रिकॉग्नाइज किया गया है आज ए रीजनल लैंग्वेज के आधार पर? 17, 14, 09 या 12। तो ओरिजिनली it have recognise 14, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कौन सा? 14। एट प्रेजेंट कितने हैं? वर्तमान में कितने हैं? 22 लैंग्वेज है। कितने हैं? 22 है। पहले 14 था, फिर 8 जुड़ चुका है। तो कब कब कौन सी लैंग्वेज जुड़ा है उसको हम थोड़ा देखेंगे। Twenty first amendment act, twenty first amendment act 1967 में सिंधी को जोड़ा गया। फिर सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1992 में मणिपुरी, कौन सी? मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी को जोड़ा गया। फिर 92 अमेंडमेंट एक्ट 2003 में फिर 4 भाषा को जोड़ा गया। एक था आपका Bodo, then Dogri, then Santali and Maithili. Total कितने? 8 भाषा को बाद में जोड़ा गया, तो टोटल कितने हैं आपका? 22। देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में बात होता है तो इसमें लगभग कितने हैं, कौन से आर्टिकल डील्स करता है आपका? आर्टिकल नंबर 343। कौन सी? 343। और एक कौन से पार्ट में देखने के लिए मिलता है ये पार्ट जो होता है आपका 17 है। कौन सी? 17। Next, how many state and union territory were established by the state reorganisation, state reorganisation act of 1956। जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ऑफ 1956 था तो उस समय कितने राज्य था और कितने यूनियन टेरिटोरी था? पहला 14 state 6 union territory, then eighteen, 18 state and 9 union territory, then 22 state and 8 union territory, then 21 state and 7 union territory. तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो बनेगा आपका option number A, 14 state and 6 union territory. 14 state and 6 union territory. Okay, देखिए, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 जब आया था, उससे पहले एक कमेटी बैठा गया था, उस कमेटी के नाम था फजल अली कमीशन। कौन सी? फजल अली कमीशन। ये कब आया था? ये आया था आपका 1953 में। कब? 1953 में। इसने क्या करता है, 1955 में एक रिपोर्ट सबमिट करता है और रिपोर्ट में ये कहता है कि लैंग्वेज एक तरीके से स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन होने का एक पॉइंट है, अर्थात एक बेसिस हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि one one language equal to one state, ये नहीं है। उसको ये हमेशा रिजेक्ट करता है कि भाई लैंग्वेज की बेसिस पे आप स्टेट बना सकते हैं, बट एक ही लैंग्वेज के आधार पे एक ही स्टेट हो, हो, होगा, इसको ये हमेशा रिजेक्ट करता है। आगे जाके क्या है कि आपको जो शाह कमीशन आता है, शाह कमीशन के चलते क्या होता है, पंजाब से बिछड़ के कौन, हरियाणा और एक आपका चंडीगढ़ बनता है, हरियाणा एंड चंडीगढ़ बनता है शाह कमीशन के जरिए। Okay, next, when was the act that provided for the anti defection law passed? Anti defection law कब पास किया गया था? 1950, 1960, 1985 या 2005? तो इसका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 1985 में। फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 में आया था आपका एंटी डिफेक्शन लॉ। उस समय जो सरकार था, देश के प्रधानमंत्री कौन थे? राजीव गांधी। कौन थे? राजीव गांधी उस समय प्राइम मिनिस्टर थे। डिफेक्शन, किसी मेंबर का डिफेक्शन, एंटी डिफेक्शन लॉ कैसे लगता है? मान के चलो कोई, कोई मेंबर वो चेंज करता है एक पार्टी से दूसरे पार्टी को, तो अब उस समय क्या होता है, आपका एंटी डिफेक्शन लॉ लग जाता है। कौन सी? एंटी डिफेक्शन लॉ लग जाता है। देखिए इसमें आपका शेड्यूल भी होता है और शेड्यूल में ये कौन, कौन से शेड्यूल में पड़ता है आपका? ये पड़ता है आपका जैसे टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, तो ये जो डी है ना, ये पड़ता है आपका एंटी डिफेक्शन लॉ। तो कौन से शेड्यूल में देखने के लिए मिलता है आपका? टेन शेड्यूल में देखने के लिए मिलता है anti defection law. Next, chief election commissioner of India is appointed by, chief election commission commissioner of India is appointed by CEC. इस इनको किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? लोकसभा, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट या चीफ जस्टिस। देखिए चीफ इलेक्शन कमीशन या इलेक्शन कमीशन जो होता है एक तरह का आपका कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होता है। क्या होता है आपका? Constitutional body.
ओके, तो जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी की जो हेड होते हैं ना, तो उनको हमेशा किसके द्वारा अपॉइंटमेंट किया जाता है? प्रेसिडेंट के द्वारा। जैसे आप सीजीआई हो, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, इनको भी प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंटमेंट किया जाता है। यूपीएससी की चेयरमैन जो होते हैं उनको भी अपॉइंटमेंट किया जाता है। तो chief election commissioner of India को अपॉइंटमेंट दिया जाता है किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा। ओके, देन इसमें हम चीफ इलेक्शन कमीशन के बारे में थोड़ा बात करेंगे, जो आर्टिकल डील्स करता है ये 324 में। चीफ अर्थात इलेक्शन कमीशन जो डील्स करता है आर्टिकल नंबर 324 और पार्ट होता है आपका 15। कौन से पार्ट में? पार्ट 15 में देखने के लिए मिलता है। इलेक्शन कमीशन के अंदर एक चीफ इलेक्शन कमीशन होते हैं और दो आपका इलेक्शन कमीशन देखने के लिए मिलता है। चीफ इलेक्शन कमीशन के द्वारा कौन-कौन से चुनाव किया जाता है? एक तो होता आपका प्रेसिडेंट का, एक तो होता आपका वाइस प्रेसि-, वाइस प्रेसिडेंट का, एक का हो, एक तो होता आपका पार्लियामेंट। पार्लियामेंट के अंदर दो आता है, एक तो लोकसभा, दूसरा होता है राज्यसभा। स्टेट लेजिस्लेचर का भी होता है, स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर दो सदन होता है, एक, एक होता आपका कौन सी विधानसभा और एक होता आपका विधान परिषद। तो इनका चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? इनकी चुनाव किया जाता है आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर के द्वारा। ओके, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thanks for watching.